नमस्कार my YouTube family, welcome back my channel. कैसे हो आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आपके प्यार और आशीर्वाद से हम सब भी यहाँ पे ठीक हैं। तो आज के व्लॉग की स्टार्टिंग हो गई है और आज के व्लॉग जो मैं स्टार्ट कर रही हूँ ये है मेरा इवनिंग का व्लॉग। और आज के व्लॉग की स्टार्टिंग करते हैं आज के नए सुविचार से। मेरा आज का सुविचार है कि हम अगर अपने पीछे की लाइफ पीछे मुड़ के देखते हैं तो उससे हमें मिलता है अनुभव कि हमने जो भी अच्छे काम किए हैं तो मुझे हाँ मतलब जो जितने भी हमने अच्छे काम किए हैं तो उससे हमें प्रोत्साहन मिलता है, मोटिवेशन मिलता है कि हाँ हमने ये काम अच्छे किए हैं, इसी तरीके से हमें आगे भी करना है। और अगर हमसे कोई गलती से कोई गलती भी हो जाती है तो हमें उससे सीख मिलती है कि हाँ इस काम को हमने इस तरीके से किया था तो, तो ये गलत हो गया था। तो पीछे के कामों से वही है कि हमें अनुभव मिलता है। और अगर हम सामने देखते हैं तो सामने हमें आशा नज़र आती है, एक ये नज़र आता है कि हाँ उम्मीद नज़र आती है कि हम ये काम कर सकते हैं। जैसे कि अब ये नया साल ख़त्म होने वाला है, आज एक आध दिन, एक दो दिन ही बचे हैं, थर्टी और थर्टी वन। तो इसमें ये हमें सीख मिलती है कि इस साल हमें जो काम नहीं हो पाया वो आशा करते हैं, हम उम्मीद करते हैं कि अगले साल उससे बेस्ट करें और उस काम को पूरा कर सकें। जैसे कि मेरे सब्सक्राइबर इस साल एक हज़ार कंप्लीट नहीं हो हुए तो मैं ये <laughs> उम्मीद रख सकती हूँ कि मतलब रख रख के कि अगले साल तक मैं अपना चैनल मोनेटाइज करवा लूँगी। और अगर आपका प्यार और आशीर्वाद रहा तो। तो यही है, अगर हम अपने दाएं बाएं चारों तरफ देखते हैं तो उसमें हमें सच नज़र आता है कि ये दुनिया किस तरीके की है, मतलब किस तरीके से इस दुनिया में रहना है, कौन किस टाइप का इंसान है, कौन क्या है, उसके बारे में जो इस दुनिया की सच्चाई है ना, अगर आंखें खोल के हम देखते हैं तो हमें वो नज़र आती है। और अगर हम अपने अंदर देखते हैं तो हमें अपने अंदर परमात्मा नज़र आता है, आत्मविश्वास नज़र आता है कि कई लोग मतलब अगर आप सत्संग वगैरह जाते हो या किसी जो भी आपके गुरु हैं उनको मानते हो तो वो भी यही कहते हैं कि भगवान आपको कहीं इधर उधर ढूंढने से नहीं मिलते हैं, भगवान आपको आपके अंदर ही मिलते हैं। तो हमें परमात्मा की प्राप्ति होती है अंदर और हमें आत्मविश्वास भी अपने अंदर से ही मिलता है किसी काम को करने के लिए ना। हमें अगर आप किसी भी काम को स्टार्ट करना चाहते हैं नए साल में, ये ना प्रण कर लीजिए कि अगर आपके मन से वो आवाज़ आ रही है कि हाँ मैं इस काम को कर सकता हूँ, दुनिया चाहे कुछ भी बोले, तो आप उस काम को ज़रूर कीजिए। अगर वो काम सही है तो मतलब लोगों का काम ही है नेगेटिव करना, वो करना, नहीं तुमसे नहीं होगा, तुम अब ये यूट्यूब की वीडियो ही लगा के देख लो, कई लोगों का ये रिएक्शन होता है कि क्या ये पूरा दिन बनाते रहते हो ये वो। तो इसमें भी लोगों की अलग अलग राय हो जाती है। आप किसी भी काम को ना लोग कोई भी तारीफ़ नहीं करता है, अगर आप उस काम में कामयाब हो जाते हो तो आपकी तारीफ़ करने वाले बहुत आ जाते हैं और आ, मतलब ये सोचते हैं कि हम भी ये काम स्टार्ट कर दें।
तो इसलिए हमें अंदर से ही मोटिवेशनल मिलता है। अगर आप अंदर से मोटिवेट हो, अंदर से आपकी आवाज़ आ रही है कि हाँ मैं ये काम कर सकता हूँ, दुनिया चाहे कुछ भी बोले, तो आप उस काम को ज़रूर कीजिए। तो मेरे आज का ये सुविचार था और आपको कैसा लगा बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि मैं बना रही हूँ मलाई से घी। ये मलाई है मेरी पंद्रह से बीस दिन की मलाई है। तो यहाँ पे मैंने इकट्ठी कर रखी थी, बीच में जैसे पनीर वगैरह की सब्ज़ी बन जाती है तो उसमें भी मलाई यूज़ हो जाती है। तो ये दूध हम लाते हैं थैली वाला दूध, अमूल वाला, फुल क्रीम वाला, तो उसमें से मलाई इकट्ठी कर लेती हूँ मैं। और यहाँ पे मैंने बनाया है उसका मक्खन। एक्चुअली मैं ना मिक्सी, जो मिक्सर ग्राइंडर है ये चलाते चलाते थक चुकी थी, <laughs> एक हाथ से चला रही थी, एक हाथ से मैंने कढ़ाई पकड़ रखी थी। फिर इनको बुलाया मैंने, इन्होंने चलाया तो जल्दी से बन गया मक्खन वो। और मक्खन किस तरीके से मलाई से निकालते हैं ईज़िली और जल्दी से निकल जाए मक्खन, अगर आपको ये भी जानना है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में डाल देना, मैं वो भी वीडियो बना दूँगी। तो यहाँ पे हमारा इतना, ये देखिए पंद्रह बीस दिन की मलाई से इतना मक्खन बनके हो चुका है तैयार। और अब मैं इसको ना एक साइड में एक प्लेट में निकाल लूँगी, क्योंकि मुझे जो घी बनाना है ना इसी कढ़ाई के अंदर बनाना है। और ये लस्सी में फेंक दूँगी सिंक में। सिंक में डायरेक्ट ऐसा नहीं फेंकूँगी, पहले इसमें पानी चलाऊँगी, पानी चला के जो बचा मतलब थोड़ा बहुत मक्खन होता है ना वो भी ऊपर आ जाता है, वो भी निकाल लूँगी। और मतलब पानी बहुत सारा भर के सिंक में फिर इसको फेंकूँगी, क्योंकि अगर हम ऐसे डायरेक्ट सिंक में लस्सी डाल देते हैं तो सिंक में स्मेल आने लग जाती है। और हम अगर गर्म पानी करके उसमें ऐसे फेंकते हैं तो वो सीधा निकल जाती है। तो ये होता है। और कहीं हमारे यहाँ लस्सी फेंकने की जगह भी नहीं है, तो मुझे सिंक में फेंकनी होती है। और मुझे यहाँ लग रही थी शाम को, जैसे कि मैं रजाई से निकली, ठंड लग रही थी बहुत तेज़, चा, चार बजे हुए थे, तो आप रजाई में से निकलते हैं ठंड बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पे मैंने जर्सी भी पहन ली, टोपी भी पहन ली, शॉल भी ओढ़ ली, सब कुछ पहन लिया यहाँ पे। और बच्चे कह रहे थे हमें कुछ खाना है, तो मैंने यहाँ पे कुकर में साथ में चढ़ा रखे हैं आलू बॉईल करने के लिए। और मैंने सोचा मैं ना सैंडविच बना देती हूँ। वैसे मैं ग्रिल्ड सैंडविच बनाती हूँ, जैसे कि छोटी मोटी सब मतलब जो जितनी भी सब्जियाँ आप कुछ भी सब्जियाँ ऐड करके बारीक काट के उसे उसके अंदर चीज़ वगैरह और मेयोनीज सॉस वगैरह डाल के वो बनाता है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको पहली भी वीडियो में बताया हुआ है कि यहाँ पे हम सबकी तबीयत हो रही है ख़राब, तो सॉस चीज़ वगैरह सब कुछ डॉक्टर ने मना किया हुआ है, तो इसलिए मैं ये सैंडविच बना रही हूँ। इसमें आलू में मैंने ऐड कर लिए थे यहाँ पे हरा धनिया, प्याज और हरी मिर्च, ये सब कुछ ऐड कर लिया था। तो अभी मैंने यहाँ पे मक्खन डाल दिया है कढ़ाई में, और अब मेरा प्रोसेस जो भी स्टार्ट होगा वो होगा सैंडविच बनाने का। तो यहाँ पे पहले मैं आपको बता दूँ कि मैंने उसमें ऐड क्या क्या किया है आलू में। जैसे कि हरा, ये देखिए आलू मेरे उबल चुके हैं, मैंने निकाल लिए। जो छोटे आलू थे ना मैंने वो साइड में छलनी रखी हुई है, वहाँ रख रखे हैं। मैं उनके बनाऊँगी दम आलू की सब्ज़ी, क्योंकि नॉर्मल सब्ज़ी बच्चे खाते नहीं है, नखरे करते हैं, तो दम आलू थोड़े टेस्टी हो जाते हैं। तो आलू बॉईल किए तो मैंने छोटे छोटे अलग से छाँट लिए।
तो आलू बहुत गर्म है और हाथ में डालने से ना हाथ मेरा जल गया, तो यहाँ मैं पेन को चम्मच से मिक्स कर लूँगी। यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया था कि प्याज और हरा धनिया मैंने पहले ही कट कर लिया था, हरी मिर्च और यहाँ पे मैंने कस्तूरी मेथी भी ऐड कर दी है। फिर ही इनको बुलाया चाय बनाने के लिए, क्योंकि सैंडविच बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। बस आलू मुझे उसके अंदर फिल करने हैं और टोस्टर में डालने हैं और हमारा सैंडविच बन के हो जाएगा तैयार। और सैंडविच अब अगर आप गरम गरम खाओगे तो तभी टेस्टी लगता है वो, अगर उसे ठंडा हो जाने के बाद ना थोड़ा सूखा सा लगता है। तो यहाँ पे मैंने अपना टोस्टर निकाल लिया है और मेरे सैंडविच बनने हो चुके हैं। यहाँ पे फिल करके फटाफट स्टार्ट हो जाएंगे।
तो यहाँ पे मैं दम आलू बनाने के लिए यहाँ पे आलूओं में साथ के साथ छेद भी करती जा रही हूँ, क्योंकि शाम हो गई है, आ, मतलब कि पाँच बज चुके हैं और हम आज मतलब खाने में कुछ ज़्यादा नहीं खाने वाले, क्योंकि ये ब्रेड खा लेंगे तो उसी से ही पेट भर जाएगा। तो थोड़ी बहुत सब्ज़ी खा लेंगे। और यहाँ पे मेरे सारे देखिए हमने नाश्ता कर लिया था, सैंडविच बन के हो चुके थे तैयार। और अब मैं आ चुकी हूँ यहाँ पे हमारा घी भी बन के, घी मैंने गैस सिम पे कर दिया था तो वो बनता रहा और यह मेरा घी भी बन के हो चुका है तैयार। और इधर अब मुझे बनाने हैं दम आलू। और दम आलू बनाने के बाद इसी कढ़ाई में बनाऊँगी, तो पहले मैं यहाँ पे घी छान लेती हूँ इस डब्बे में और फिर उसके बाद दम आलू उसी कढ़ाई में बनाना स्टार्ट करूँगी, क्योंकि घी वाली कढ़ाई है ना तो उसमें घी का टेस्ट भी आ जाएगा और बहुत टेस्टी दम आलू बन के हमारे तैयार होंगे। और यहाँ पे हमारा टोस्टर का काम हो चुका है ख़त्म, तो इसे उठा के मैं रख देती हूँ साइड में जहाँ पे रखते हैं इसे। और फिर उसके बाद घी छानूंगी। घी छानने के बाद यहाँ पे मैं बनाऊँगी दम आलू की सब्ज़ी। और अगर आपको दम आलू की रेसिपी जाननी है तो मुझे वीडियो में कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आपके साथ रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। मतलब सिंपल तरीका जो जो जल्दी से भी बन जाए और ज़्यादा ऑयली भी ना हो, क्योंकि जैसे कि पता है आपको कि ज़्यादा ऑयल में नहीं डालने वाली इन आलूओं में। तो उस तरीके से अगर आपको भी दम आलू टेस्टी और कम ऑयल में बनाने हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और नेक्स्ट वीडियो में कल शूट करूँगी। तो अब यहाँ पे मैं हो चुकी हूँ तैयार और अब जा रही हूँ स्कूल में। मैंने कैप भी पहन ली है और साथ में शॉल भी ओढ़ रही है, क्योंकि बाहर ना ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है और मास्क भी लगा के जा रही हूँ, क्योंकि आपको पता है कि पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहा है और कोरोना भी फैल रहा है। तो जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि अपनी सेफ्टी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, आप खुद अपनी सेफ्टी रखोगे तभी ठीक रह पाओगे। तो यहाँ पे अभी हो चुकी हूँ तैयार, बच्चे चले गए हैं स्कूल और मैं आपको बाहर का मौसम दिखाती हूँ कि कितना कोहरा हो रहा है बाहर। मतलब कोहरा हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि जैसे बारिश ही आने वाली है, बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है। और अभी टाइम हो रहा है सुबह के आठ बजे हुए हैं। तो सुबह तो बहुत कोहरा था, लेकिन अब कोहरा तो कम हो गया है, लेकिन ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है। चलो देखिए, हाँ बहुत ठंडी हवा लग रही है। तो हेलो गाइस, अब मैं आ गई हूँ स्कूल से और हम यहाँ पे ये देखिए ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है और मतलब धूप तो आज निकली ही नहीं है बिल्कुल भी। और मैं आके घुस गई रजाई में, आके नहीं घुसी एक्चुअली आज हमारी छुट्टी जल्दी हो गई थी। तो आके पहले मैंने खाना खाया और हमने शिवाय ने भी खाना खाया। शिवाय क्या खाया आज खाने में?
आज स्कूल में।
अभी क्या, अभी तो तूने तूने तो खाया नहीं, आराध्या ने खाया। और हमने आज मटर पनीर की सब्ज़ी बनाई थी सुबह, तो खाना खा के अब हम आ गए रजाई में। आराध्या को भी बोला मैंने आजा, आराध्या आजा, हैंकी ले आ। और शिवाय के स्कूल में थी आज, क्या था शिवाय, मूवी था इनके स्कूल, मूवी दिखाया इनको और वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ लिए थे। और क्या नाम है इनका, आज लास्ट डे, ईयर का लास्ट डे था ना, तो पार्टी डेज था इनका।
डेढ़ सौ।
और क्या देख, कौन सी मूवी दिखाई शिवाय बताएगा सब कुछ।
कुंग फू पांडा।
कुंग फू पांडा कैसी मूवी थी?
बहुत है बस आवाज बहुत तेज थी।
बहुत अच्छी थी, आवाज़ तेज थी।
हाँ।
तो क्या आगे आगे बैठा हुआ था?
हाँ।
अच्छा, और क्या खाने में क्या दिया? खाने में दिया था कुछ?
हाँ।
क्या दिया था?
एक तो सैंडविच दिया और एक मिल्क शेक दिया और चिप्स दिए और लंच के साथ एक कार्ड दी, कार्ड वाली इरेजर।
अच्छा, कार वाली रेजर। और गेम थे कोई, गेम्स वगैरह?
हाँ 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 थे थे थे।
कौन सा गेम था?
मैंने एक वो वाली खेली, हमने टेन सेकंड में हमें हमको बॉल बास्केट में डालनी होती है और वो वाली खेली जिसमें एक एक होल होता है, हमें उसमें बॉल डालनी होती है।
और
और और नहीं खेली थी, दो ही थे।
ट्रम्पोलिन नहीं था?
ट्रम्पलिंग, हाँ झूला था, ट्रम्पलिंग।
ट्रम्पोलिन था। तो मज़ा आया आपको?
हाँ
कितना?
बहुत मजा आया। मेरे को अपनी वो कार चाहिए और रेजर वाली वो गुम हो गई।
कहाँ गुम हो गए?
स्कूल मैं स्कूल में हाथ में पकड़ के ले जा रहा था, जैसे ही मैं स्टेज पे आया वो मेरे हाथ में नहीं थी।
कहाँ गुम हो गए फिर वो?
मेरे को क्या पता।
<laughs> तो गिफ्ट मिला इसे, वो वहीं गुम कर आया है।
हाँ, मेरे को चाहिए अभी, मेरे को चाहिए।
हाँ तो चाहिए, मैं कहाँ से लेके आऊँ अब? तो इसका आज था, मत कर शिवाय, इसका आज था मतलब कि लास्ट डे था ईयर का, तो इनके स्कूल में पार्टी थी और पार्टी में इनको दिखाई मूवी। और मतलब इनके स्कूल में ही ऑडिटोरियम बना हुआ है, वहीं पे मूवी दिखाई। और फिर मूवी दिखाने के बाद इनको वहीं पे खाना मतलब लंच वगैरह नहीं ले गए थे, सिर्फ पानी की बोतल और फ्रूट ले गया था, फ्रूट का टिफ़िन ले गया था और
एक्टिविटी रूम है और अल्मनैक में कुछ पर
और डायरी ले गया था। डायरी में दिया कोई होमवर्क वगैरह?
नहीं।
कुछ नहीं दिया। और आराध्या से पूछते हैं इसकी कैसा रहा साल का लास्ट डेज। आराध्या जल्दी बताओ।
क्या बताऊँ?
तुम्हारा क्या हुआ क्लास में?
कुछ नहीं हुआ, पढ़ाई हुई।
पढ़ाई हुई है?
मेरे मेरी क्लास में तो रोज होती है। पढ़ाई तक नहीं हुई, एक पढ़ाई नहीं हुई मेरे।
शिवाय की मौज हो गई, शिवाय की पार्टी हो गई ना। तो शिवाय की पार्टी हुई है और आध्या का कुछ भी नहीं हुआ, ऐसा गुस्सा आ रहा है। और हमारे स्कूल में है कल पार्टी है, मतलब लास्ट ईयर की, लास्ट मतलब लास्ट डे सेलिब्रेशन लगा।
मेरे को भी नहीं जाना, मेरे को भी।
शिवाय चुप हो जा। लास्ट डे सेलिब्रेशन लगा लो या न्यू ईयर की पार्टी लगा लो, दोनों एक ही हैं। तो अभी हम पहले तो अब हम सो रहे हैं क्योंकि ठंड बहुत हो रही है। अब मैं सोच रहा हूँ मैं सोच रहा हूँ <laughs> तो अब हम सो रहे हैं, रजाई में घुसे हुए हैं, देखिए सारे के सारे, ठीक है। और बाहर ठंड हो रही है तो अभी टाइम हो रहा है तीन बजे हुए हैं, थोड़ी देर आराम कर लेते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं क्या करना है।